मैं आज आपको इसके साइडवेट्स बताऊंगा तो चले लेट स्टार्ट इसका जो ब्रांड नेम है वो स्टामिटल है और जो इसका जैनेरिक एक्टिव फार्मसिप्टी करिंग रिलिट है वो प्रोकलोर पेराजीन है टैबलेट्स है और जो इसका इसकी सान उफिय हैलें इसके कॉमन साइड रेख लेते हैं बहुत जादा इससे नीन होते हैं तो नहीं को जा कोल जौक्ष आग्रिंज होला नानुज़्ध से येजिखो dris थिखता है बहुत जादा writing movements कर रही हुथी है जिससे बहुत मुश्किल हो रही होती है कि इसके रावह देखें तो skin reactions हो सकते हैं लो blood pressure भी हो सकता है इससे और skin और जो आखें वोती होती हैं उनकी yellow ing भी हो सकती है यह इंडिस्टीस भी कर सकते है अब Denrose side effects ने तो Those daher में, निरो मैलेक्णनर्डे इंड्रों भी होसता है। Restless Blobs भी होसता है लिक्लिक्रोबीया भी होसता है और्प्राइड निरो मसकुलर 2 यहुसक्शन्स भी होसते हैं इक्स्ट्राइमििडर अिरेक्षंस भी要सते हैं जो है निगल्ले में मुश्किल हो सकती है यानि के Muscle के spasms हो सकते हैं Muscle सभी वर्क निगर पाते है प्रोटेजीन हो सकती है तंग की यानि के टंग लबान जो है वो मुश्किलों से चलती है बोला नहीं जाता और और okilogaric crisis भी हो सकते है इससे सूडो पार्किंसन जैसे सिंटम्स भी ये कॉस कर रहे होते हैं और डर्माटाइटिस भी ये कॉस करती है दवाई वह इस वाज़ा से क्यूंकि जब ये क्लोथ पर यहां पर इसकिन पर अगर इसका लग जाए तो इससे एलर्जिक रेक्शन कर सकते हैं इंफ्लेमेशन कॉस कर स और जाव इसमें टार्डेन डिस्काइन इस अभी हो सकते हैं इनके भी बहुत दारा इसमें सिंटम्स होते हैं जब वहर बहुत अच्छी में रिशना और एंटी साइकोर्टिक सीट्रा ये भी जो है नियूरो मैलिक्निन सिंड्रोम कॉस कर रही होती है और इसके और भी कर सकते हैं इसकी मज़ीद डिटेल के लिए तो अपना बहुत क्या लगए अगा थैंक यू